हे व्हाट्स अप गेमर्स, क्या हाल चाल है? स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से rlcraft में। तो यार काफी ज्यादा दिन हो चुके हैं rlcraft की सीरीज को आए हुए। लास्ट वीडियो मेरे हिसाब से तो दो महीने पहले आया था। एंड पहले तो मैं ना आर्मर पहन लेता हूँ भाई, यहाँ पर रिस्क बिल्कुल नहीं लेना है हमें। एंड rlcraft का वीडियो नहीं आने का एक कारण था कि यार मुझे लग रहा था कि आप लोगों को इस सीरीज में जो है इंटरेस्ट नहीं आ रहा है, बट काफ़ी ज़्यादा कमेंट आ रहे थे यार लास्ट एक दो वीडियो से कि rlcraft वापस चाहिए आप सबको। तो rlcraft की वीडियो आ चुकी है आप। एंड अभी ना एक काम करते हैं कि देखते हैं कि यार ये आपको सीरीज़ कितनी ज़्यादा पसंद आ रही है। एंड उसके लिए आपको क्या करना है, आपको करना है ओनली वन थाउजेंड लाइक्स, मतलब एक हज़ार लाइक्स। सो नेक्स्ट वीडियो आ जाएगा rlcraft series का। तो अभी क्या करना है, जल्दी से जाओ एंड लाइक बटन को हिट करो। एंड उसके साथ ही यार काफ़ी ज़्यादा दिन हो गए, मैं काफ़ी ज़्यादा चीज़ें जो है भूल चुका हूँ यहाँ पर। तो अभी एक काम करते हैं, लास्ट वीडियो में मैंने क्या किया था, मैंने एक रिकैप तो लिया था ताकि मैं याद कर सकूँ चीज़ों को। तो यहाँ पर ना लास्ट वीडियो में हम एक्सप्लोरेशन पर निकले थे एंड यहाँ पर ना मुझे एक कासल दिखा है जो थोड़ा सा टूटा फूटा सा तो है, बट ना ये जगह मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छी लग रही है यार। लोकेशन अगर आप देखोगे काफ़ी प्यारी है एंड यहाँ पर आसपास dragons भी है। एंड यहाँ पर ना तीन या चार टाइप के मुझे बॉसेस दिखे थे, मतलब उनके नाम अपीयर हुए थे हमारी स्क्रीन पर। तो ये सारे बॉसेस एंड डंजन्स हमें अच्छी खासी एक्सपी एंड लूट दे सकते हैं। एंड यहाँ पर ना नाइट भी होने वाली है, तो एक काम करते हैं मॉर्निंग होते ही उस कासल में चलते हैं। पता नहीं भाई वहां पर हमारा सामना किसके साथ हो जाए। सो अभी एक काम करते हैं, चलते हैं इस कासल के अंदर। एंड मेरे हिसाब से तो ना मैं इसी कासल को जो है अपना टेम्परेरी बेस बना दूंगा। ओके, रास्ता तो मुझे दिख गया है, क्योंकि यहाँ की अगर आप लोकेशन देखो ना यार बहुत ज़्यादा प्यारी है। आसपास एकदम बर्फ एंड उसके पास ही आप देखो ना पेड़ कितने ज़्यादा जो है ब्यूटीफुल कलर्स वाले हैं। एंड कासल तो भाई काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग ही रहा है। तो एक काम करते हैं कासल के अंदर चलते हैं। एंड आई होप कि यहाँ पर ज़्यादा कोई रिस्क वाला मामला ना हो। वेट, यहाँ पर पानी की आवाज़ तो आ रही है। ओके, यहाँ पर डायमंड्स हैं बट इनको मैं अभी माइन नहीं कर सकता। सो एबिलिटीज़ हमारी क्या है वैसे देख लेता हूँ। स्किल्स फार्मिंग चार है, एजिलिटी चार है, डिफेंस आठ, बिल्डिंग दो, अटैक आठ, गैदरिंग दो, मैजिक आठ और माइनिंग सात है। तो अभी तो यार काफ़ी ज़्यादा हमें काम करना है अपनी स्किल्स पर। एंड कासल तो वैसे मेरे को लग रहा है यार खाली पड़ा हुआ है यहाँ पे। हाँ कुछ भी नहीं है इस साइड पे, टॉर्चेज लगी हुई है एंड पूरा भाई तबाह हो चुका है। ऐसा लग रहा है यहाँ पर बहुत खतरनाक जो है फाइट्स हुई होंगी। एंड यहाँ पर वूल तो है बट कुछ भी नहीं है यार। हाँ थोड़ा सा एक्सप्लोर करते हैं यहाँ पर, मे भी कुछ मिल जाए। ओके, यहाँ पर एक मुझे रूम दिख रहा है जिसके अंदर एक बेड है। एंड यहाँ पर अगर हम सोते हैं तो मे भी एक इसको हटा देते हैं। हाँ, यहाँ पर अगर सोएंगे हम तो रिस्पॉन्स यहाँ पर सेट हो जाएगा। तो मेरे हिसाब से इसी को हम अपना घर बना लेंगे थोड़े दिनों के लिए। ओके, यहाँ पर अच्छा खासा खाना मिल चुका है हमें यार। चलो ठीक है, थोड़ा बहुत यहाँ पे कोल भी है। एंड यहाँ पर एक चेस्ट है जिसके अंदर हाँ प्यूरिफाइड आयरन कैंटीन है। मेरे पास जो है वाटर कैंटीन थी नॉर्मल वाली, जिसके अंदर मैं सिर्फ तीन घूंट पानी पी सकता था। एंड इसके अंदर जो है ड्यूरेबिलिटी सिक्स की है एंड पानी भी जो है प्यूरिफाइड होने वाला है। ये काफ़ी अच्छा है यार। तो वाटर कैंटीन यहीं पे रख देते हैं। एंड यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा आयरन इनगट्स हैं, तो अभी तो इनकी ज़रूरत नहीं है। हाँ टॉर्चेज हैं जो हमारे काम आ जाएगी, आधी रख लेते हैं। एंड यहाँ पर एक वे स्टोन भी है, तो वापस घर पे जाने में काम आ जाएगा। एंड इसको ना एक्टिवेट कर देंगे हम बाद में, अभी तो ज़रूरत नहीं है एक्टिवेट करने की। तो पहले तो पानी पी लेते हैं। एंड ये देखो अभी ना मुझे थर्स्ट नहीं लगेगी, क्योंकि इस कैंटीन में जितना भी हम पानी भरेंगे ना वो प्यूरिफाइड होने वाला है। मतलब अब कोई टेंशन नहीं है पानी की तो। एंड हमें ना अलग अलग टाइप के बेकार से अफेक्ट भी नहीं मिलेंगे। तो लास्ट वीडियो में मैंने यहाँ पर न्यू होम तो यहाँ पर मार्कर कर दिया है। एंड यहाँ पर एक बॉसेस का भी मार्कर कर दिया है, क्योंकि यहाँ पर तीन चार टाइप के बॉसेस है। प्रिंसेस थी, एक पिंग पोंग ऐसा कुछ था, एंड डंजन भी देखा था हमने। तो मैं यार काफ़ी दिन हो गए वीडियो को यार, तो अगर आप लोगों को याद नहीं हो तो आप प्लेलिस्ट सेक्शन में जाके rlcraft सेक्शन में जाके वीडियोस देख सकते हो। एंड अगर आप न्यू हो चैनल पे तो भी देख सकते हो। एंड चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। तो यहाँ पर ना टावर भी है आसपास। ओके यहाँ पर टावर भी है, बट यार इसकी हालत बहुत ज़्यादा ख़राब है कासल की। हाँ यहाँ पर टावर के अंदर भी मुझे कुछ दिख रहा है, मे भी अंदर चले हम। हाँ यहाँ से ऊपर जा सकते हैं। हाँ यहाँ से ऊपर तो मैं आ गया हूँ आराम से। यहाँ पर तो कुछ भी नहीं है, बट ऊपर जाने का यहाँ पर एक रास्ता है। चलो स्ट्रिंग मिली है हमें, मे भी कुछ काम आ जाए। ओके यहाँ पर एक बेड और है एंड चेस्ट है जिसके अंदर ये क्या चीज़ है, एक सेकेंड इसको पढ़ते हैं। हाँ कुछ भी नहीं है ये तो। हाँ इसके अंदर तो कुछ भी नहीं है, इसको वापस रख लेते हैं। एंड यहाँ पर एक एक्सपी टोम है। हाँ ये क्या चीज़ है, sneak plus right click to store as much XP as possible. Okay तो मतलब इसके अंदर हम एक्सपी स्टोर कर सकते हैं एंड बाद में इसको ले सकते हैं। अभी तो खाली है ये। तो ये ना काफ़ी काम की चीज़ है यार, काफ़ी सही चीज़ है। ये क्या बिवेयर, हाँ किस कोई हमें चेतावनी दे रहा है। यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, कौन से जाइंट की बात कर रहा है ये? बट अभी तो चलो कोई नहीं है, इसको वापस से रख देते हैं, बाद में हो सकता है। एक काम करते हैं, यहाँ पे नहीं रखते हैं इसको। हाँ ये क्या चीज़ थी, ये तो कोई काम का नहीं है। आ, ये वाला तो टावर हो चुका है कंप्लीट। ओके सामने की तरफ एक टावर और है। वेट ये कौन सा आर्मर है पूरा देखते हैं एक बार।
हाँ तो वहाँ
हाँ ये आर्मर है ten death worm chitin chest plate. भाई नाम तो बहुत बड़ा है, बट इस पे ना सत्रह का आर्मर है, मतलब प्रोटेक्शन एंड प्लस 1.5 का और आर्मर टफनेस है। तो क्वालिटी हैवी है, स्पीड थोड़ी सी स्लो कर देगा एंड डिफेंस सिक्स चाहिए। अपने आयरन की चेस्ट प्लेट क्या है, इस पर पंद्रह का आर्मर है और एक्स्ट्रा कुछ भी नहीं है टफनेस इसमें। हाँ स्पीड ये भी माइनस दस कर रहा है एंड डिफेंस आठ चाहिए। मतलब इसको हम पहन तो सकते हैं बट नहीं यार अभी नहीं पहनते हैं, क्योंकि हमारे पास जो है आ, नहीं यार इसमें दिक्कत हो जाएगी अगर ये ख़त्म हो गया आर्मर तो। वैसे इसको पहन ले तो पहन लेते हैं मेरे हिसाब से तो, क्योंकि यार इतना भी कोई हाई लेवल का आर्मर नहीं है जो कि अगर टूट गया एंड ड्यूरेबिलिटी ख़त्म हो गई तो कोई दिक्कत होगी। तो मेरे हिसाब से एक काम करते हैं, इसको पहन ही लेते हैं, क्योंकि थोड़ी सी तो नो एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन मिलने वाली है इससे हमें। चलो ये हो गया हमारा आर्मर कंप्लीट एंड लग तो यार काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहा है। हाँ काफ़ी ज़्यादा प्यारा लग रहा है यार, बट दिक्कत वही है ना कि इसकी ना ड्यूरेबिलिटी वैसे है कितनी, अभी तो देखें अपन तो नहीं, अभी तो कुछ भी नहीं आ रहा है। चलो इसी को पहन के रखते हैं अभी के लिए। एंड ये वाला आर्मर ना वापस इसको पहना देते हैं, क्योंकि बाद में अगर कहीं मर गए तो भाई ये वाला काम आएगा। तो चलो इसको तो मैंने पहना दिया है। एंड यहाँ से और भी ऊपर जा सकते हैं हम। हाँ ऊपर और भी रास्ता है अभी तो। सो मे बी यहाँ से हम जंप करें। ओके ऊपर तो मैं आ गया हूँ। एंड चेस्ट है जिसके अंदर एक आंक शील्ड है, ये ना हमें फायर रेजिस्टेंस देता है एंड इम्यूनिटी नॉकबैक से मिलती है, और नेगेटिव स्टेटस के इफेक्ट हमें बहुत कम मिलते हैं जब हम इसको बबल स्लॉट में लगाते हैं। ओके तो इसको ना हम बबल स्लॉट में लगा सकते हैं। एक यहाँ पर बोन है, आ, इसको भी रख ही लेते हैं। एंड यहाँ पर एक रिंग ऑफ ओवरक्लॉकिंग है। ओके ये हमें इम्यूनिटी देगी स्लोनेस से एंड सात परसेंट की जो है मूव स्पीड मिलेगी। चलो यार हाँ काफ़ी अच्छी काम की चीज़ें मिली हमें यार। हाँ तो इसको लगाते हैं यहाँ पर एंड इसको लगाते हैं रिंग के अंदर। तो यार काफ़ी अच्छी खासी प्रोटेक्शन हमें मिल चुकी है यहाँ पर। सो, अभी एक काम करते हैं, इसके ऊपर भी और कुछ है मे बी नहीं, ऊपर तो मेन टावर आ चुका है। तो कासल हमने पूरा देख लिया है, काफ़ी औसम यहाँ पर चीज़ें मिली है हमें। एक आर्मर मिला है, कुछ यहाँ पर हमें बबल्स मिले हैं जो कि यार काफ़ी ज़्यादा काम के हैं। उसके अलावा यहाँ पर ना हम अपना घर बना सकते हैं एंड इसको ना मैं थोड़ा सा रिपेयर कर दूंगा, बट अभी हमारा फोकस इसको रिपेयर करना नहीं है। अभी हमें क्या करना है, वैसे यहाँ पर हम टेम्परेरी बेस ही बनाने वाले हैं, परमानेंट बेस कुछ भी नहीं बनने वाला rlcraft में। सो, यहाँ से डायमंड तो अभी माइन नहीं कर पाऊंगा मैं। दूसरा रास्ता ओके हाँ यहाँ से हम निकल सकते हैं ना, हाँ ये काफ़ी सही है। सो, यहाँ से हम बाहर जा सकते हैं एंड मॉर्निंग हो चुकी है एंड ये जगह ना आप देखो यार कितनी ज़्यादा प्यारी यार, मैं तो इस जगह का फ़ैन हो चुका हूँ, इसीलिए यहाँ पर मैं अपना जो है कासल बना रहा हूँ। एंड यहाँ पर नीचे की तरफ कुछ भी नहीं है। चलो यार मुझे लगा शायद यहाँ पर माइन के अंदर जा सके हम, बट नहीं माइनिंग नहीं करनी है, वहाँ पर बहुत खतरनाक क्रीचर्स होते हैं। तो ये देखो जगह यार कितनी ज़्यादा प्यारी लग रही है एंड आंख शील्ड कैसी लग रही है यार हमारे बैक की तरफ, भाई काफ़ी प्यारी लग रही है यार। एक सेकेंड, फ्रंट पे कुछ दिख रहा है, बबल लगाया था वो कहाँ गया? अच्छा रिंग तो हमने हाथ में पहनी होगी ना। हाँ आंख शील्ड यहाँ पर, भाई क्या ज़बरदस्त सीन लग रहा है यार।
ओके अभी एक काम करते हैं, एक सेकेंड। हाँ यहाँ पर खरगोश भी है, इनको मैं पकड़ सकता हूँ। ओ भाई देखते ही भाग हाँ पकड़ तो सकते हैं इनको, ज़्यादा स्पीड तो नहीं लग रही है मुझे। एंड अभी एक काम करते हैं भाई, मेरा इन्वेंट्री ना फुल हो चुकी है तो इसको ना मैं खाली करके आता हूँ एंड फिर चलते हैं हम बैटल टावर की तलाश में। ओके इन्वेंट्री तो मैंने खाली कर दी एंड अभी हम जो है बैटल टावर की तलाश में जाने वाले हैं। भाई नाम ही भूल गया मैं। एंड यहाँ पर सामने की तरफ एक लावा का पहाड़ दिख रहा है मुझे। एक काम करते हैं, अगर आप नहीं भूले हो तो हमने जो है एक क्रीचर को टेम किया था जिसका नाम था रॉक। तो हमें जाना है लाइकेंटिक्स मॉब में, समनिंग में जाना है, नहीं पेट्स के अंदर जाना है। एंड यहाँ पर हमारा पेट कौन था? हाँ रॉक। तो इसको ना हम समन कर सकते हैं एंड ये आ चुका है हमारा रॉक। तो अवियन सैडल इसी के पास है, हाँ इसके ऊपर, अच्छा अवियन सैडल इसके पास ही है। तो ये ना परमानेंट हमारे पास है। अब ना इसको कोई मार भी देगा तो भी ना हम कभी भी यहाँ पे पेट सेक्शन के अंदर जाके इसको समन कर सकते हैं एंड वापस आ जाएगा थोड़े टाइम में। तो ये ना काफ़ी बढ़िया चीज़ है, ये ना काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है हमारे लिए। तो अभी ना मैं जाने वाला हूँ अपनी बुक ओपन करके। हाँ वैसे बुक से इतना पता नहीं चलता है अभी तो। सो मुझे ना यहाँ पर बैटल टावर को ढूंढना है। तो इस साइड में लास्ट टाइम हमने देखा था तब यहाँ पर बहुत सारे बॉसेस थे। ओके यहाँ पे सामने की तरफ मुझे एक स्ट्रक्चर दिख रहा है, थोड़ा सा एक्सप्लोर करते हैं एरिया। एंड I हो ओ नहीं ड्रैगन सामने की तरफ। भाई ड्रैगन की तरफ जाना ही नहीं है, उस साइड पे भी एक ड्रैगन है। भाई कितने dragons है यहाँ पर। चलो थोड़ा सा मैं ना एक्सप्लोर करता हूँ एंड ढूंढते हैं बैटल टावर को।
टावर दिख रहा है क्योंकि सबसे अच्छी
काफी देर भटकने के बाद जो है बैटल टावर मिला है। तो अभी एक काम करते हैं, यहाँ पर ना हमें शायद से एक हाँ इस बैटल टावर के गार्ड को हराना है जो कि एक गोलम है। तो ज़्यादा टफ नहीं होना चाहिए मेरे हिसाब से, यहाँ पर टॉप पर ही होना चाहिए वो। हाँ मे बी टॉप पे ही होना चाहिए। आ, दिख ओके ये रहा। तो जल्दी से ना इसको मारते हैं एंड भाई इतना आसानी से मर गया ये भाई कैसे? शायद से ये पहले से ही डैमेज था, बाकी इतना आसानी से तो नहीं मरता यार। ओ बैटल टावर भाई खत्म होने वाला है पूरा। हाँ इसने कुछ अच्छे खासे आइटम्स भी ड्रॉप किए थे एंड बस वो सारे वेस्ट ना हो जाए, बस नहीं वेस्ट नहीं हो रहे हैं, सारे इकट्ठा हो रहे हैं। एंड इतना जल्दी मर जाएगा मुझे तो विश्वास ही नहीं हो रहा है यार। हाँ भाई ये काफ़ी ज़्यादा हार्ड बॉस था, बट I don't know क्या हुआ यहाँ पे। या तो इसकी किसी के साथ फाइट हुई थी जिससे इसकी हेल्थ ना काफ़ी ज़्यादा डाउन थी, बट जो भी हुआ हमारा तो फ़ायदा ही हुआ है। एंड बहुत ज़्यादा आवाज़ें आ रही है, मतलब काफ़ी अच्छी खासी हमें यहाँ पर लूट मिलने वाली है। आई थिंक बैटल टावर पूरा फिनिश हो चुका है। यस पूरा कोलैप्स हो चुका है। अभी चलते हैं नीचे एंड ओ भाई यहाँ पर देखो यार लूट देखो यहाँ पर बस। तो यहाँ पर उतरते हैं हम सीधा यहाँ पे एंड टॉप पे जाना था यार मेरे को, बट यहाँ पे जितनी भी लूट मिल रही है सारी रख लेते हैं अपने पास। एंड डायमंड तो हमें मिल चुके हैं। एंड भाई कितनी ज़्यादा लूट है यहाँ पे भाई, सारी चीज़ें भूल चुका हूँ यार मैं rlcraft में। एक सेकेंड, ये कहाँ से आगे? ओके, इस तरह से हम यहाँ पे रख सकते हैं। एंड अभी ना इसको हम आ, फिल कर सकते हैं सारे आइटम्स से। तो फटाफट से ना इसको फिल कर लेते हैं जो भी हमें मिला है। एंड यहाँ पर हमें एक वुल्फ का आर्मर मिला है डायमंड का। भाई काफ़ी अच्छी चीज़ें मिली है यार। आ, सो इसको रहने देते हैं। एंड बाकी की सारी चीज़ें ना हम फिल कर देते हैं इसके अंदर। मेरे पास दो आर्मर थे क्या, बैकपैक थे, मेरे को तो पता भी नहीं था यार। हाँ जो भी है वॉट एवर। अभी तो एक काम करते हैं, जितने भी सारे आइटम हमें मिले सारे इसके अंदर भर लेते हैं, बाकी हम बाद में देखेंगे। ओके, तो जितने भी आइटम मैं कलेक्ट कर सकता था मैंने जो है सारे कलेक्ट कर लिए। थोड़े बहुत तो ना लास्ट में जाके जो है डी स्पॉन भी हो गए थे, बट मैं बताता हूँ हमें क्या क्या मिला है। तो हमें छः डायमंड ही मिले हैं भाई, थोड़े बहुत डायमंड और थे नीचे वाले फ्लोर पर, बट सारे डिस्पॉन हो गए यार, क्योंकि इन्वेंट्री मेरी इतनी फुल हो चुकी थी एंड सारा कचरा मिल रहा था, तो उन सभी को छाटने के चक्कर में यार सारा मतलब वेस्ट हो गया। बट चलो कोई नहीं, हमें डायमंड स्वॉर्ड मिल गई, डायमंड की पिकेक्स मिल गई, कुछ आर्मर्स भी मिल गए। एंड भाई ये लोग का क्या ही करूँगा मैं, कुछ लोग मिले हमें। एंड ये हमें एक टूल बेल्ट मिला है, पता नहीं क्या क्या चीज़ें हैं, बहुत सारी आइटम्स हैं यहाँ पर। इनको मैं बैठ के देखूंगा आराम से कि ये क्या क्या हो सकते हैं। एंड एक डायमंड वुल्फ का आर्मर भी मिला है हमें। तो यार काफ़ी अच्छी खासी लूट हमें मिल चुकी है। सो हमें क्या करना है अभी तो, चलो ठीक है, इसको मैंने पहन लिया है बैकपैक को। एंड अभी यहाँ से निकलते हैं एंड चलते हैं जो है सीधा घर। एंड मेरी एक्सपी लेवल भाई थर्टी वन हो चुकी है यार। तो थोड़ी बहुत ना मैं वेट आ, नहीं यहाँ पर शायद से बंची है, तो एक काम करते हैं यहाँ से निकलते हैं हम। मैं जाता हूँ सीधा घर एंड वीडियो को करते हैं यहीं पर एंड। पीछे की तरफ जो कासल आपको दिख रहा है यहाँ पर रहती है शायद प्रिंसेस का ही है ये कासल। हाँ थोड़ा सा आगे की तरफ नहीं जाना चाहता हूँ मैं भाई। हाँ शायद से ये प्रिंसेस का ही कासल है, यहाँ पर एक बॉस रहता है, सो उसको हम बाद में देखेंगे। एंड यहाँ पर कुछ स्ट्रक्चर्स और हैं, तो अभी ना मैं इनको एक्सप्लोर नहीं करने वाला हूँ, मैं जाने वाला हूँ सीधा घर, क्योंकि भाई मेरे पास बहुत ज़्यादा कीमती आइटम्स है, सारे वेस्ट हो गए ना, तो अगर खो गए तो बहुत ज़्यादा दिक्कत होगी। सो बहुत ज़्यादा दुख भी होगा मुझे। तो मैं जा रहा हूँ घर एंड वीडियो करते हैं यहीं पर एंड। आई होप कि आप लोगों को आज की जो है वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो लाइक करना, चैनल पर नए हो तो यार सब्सक्राइब करना। मिलता हूँ मैं आप सबको नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए good bye, thanks for watching.